सो हेलो दोस्तों, तो फाइनली कॉमिकॉन आ ही गया और इसे देखकर ऐसा लग रहा था कि Marvel अपने फॉर्म में वापस लौट रहा है। हाँ मतलब इतनी सारी मूवीज और सीरीज अनाउंस कर दी है, ऐसा लग रहा है कि कॉमिकॉन इवेंट रखा ही Marvel के लिए गया था। वैसे अच्छा है, एक महीने के लिए कंटेंट तो मिल ही गया। तो चलिए ज्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो शुरू करते हैं। हाँ तो Marvel ने पहले तो दो ट्रेलर रिलीज किए। पहला तो she Hulk का, जो कि अच्छा था, मतलब उसे देखकर थोड़ी और एक्साइटमेंट तो बढ़ ही गई। और दूसरा ट्रेलर था वकांडा फॉरएवर का, मतलब कि black panther टू का। और सच बोलूं तो ये काफी ज्यादा अच्छा था। अब मुझे इतना अच्छा इसलिए लगा क्योंकि जो एक्टर ब्लैक पैंथर का रोल प्ले करते थे चैडविक बॉसमैन, अब वो नहीं रहे। तो यार ये देखना कि इस मूवी में वो लोग इनके कैरेक्टर का एंड कैसे करते हैं। और ट्रेलर में हमें एक ब्लैक पैंथर तो बताया है, लेकिन पीछे से उसका कोई फ्रंट का सीन नहीं था, बस पीछे की बॉडी ही बताई है, जिसे देखकर हम क्या करें। और इस ट्रेलर में हमें एक आयरन का हार्ट भी देखने मिला, आयरन हार्ट के कैरेक्टर के साथ, मतलब कि जो लड़की आयरन हार्ट का कैरेक्टर प्ले करेंगी उसके साथ। और हाँ, इसी मूवी के साथ Marvel का फेज फोर भी खत्म हो जाएगा और फिर आएगी Ant man क्वांटुमेनिया यानी कि Ant man थ्री, जिसके साथ ही शुरू होगा Marvel का फेज फाइव, जिसकी काफी सारी मूवीज तो अनाउंस कर दी है और साथ ही फेज सिक्स भी। कुल मिलाकर Marvel ने फेज फोर की दो मूवीज, फेज फाइव और फेज सिक्स की भी अनाउंसमेंट कर दी है, जिसमें पहली मूवी होगी Ant man थ्री जो कि आएगी सत्रह फरवरी दो हजार तेईस को, और दूसरी मूवी होगी Guardians of the Galaxy volume three जो कि आएगी पांच मई दो हजार तेईस को। इन दोनों मूवीज के बारे में तो हमें पहले से ही पता था, लेकिन इसके बाद कौन सी मूवी आएगी ये किसे भी नहीं पता था, लेकिन अब पता चल गया है। वो मूवी है ब्लेड, जो कि आएगी दो नवंबर दो हजार तेईस को। ये वही ब्लेड मूवी होगी जिसकी ब्लेड हमने एटर्नल्स में देखी थी। उसके बाद आएगी Captain America फोर सेम वाली, मतलब के नए Captain America वाली, जिसमें हमें पता नहीं Captain America क्या ही उखाड़ेगा। उसके बाद एक धमाकेदार मूवी आएगी थंडरबोल्ट छब्बीस जुलाई दो हजार चौबीस को। अब इस मूवी के बारे में हमें इतना तो पता ही है कि ये होगी बिल्कुल विलन वाली टीम, जिस टीम को बनाने का काम करेगी ये मोहतरमा, जिसे हमने Falcon in the Winter Soldier और ब्लैक विडो में देख रखा है। लेकिन सबसे शॉकिंग बात तो ये है कि इसी मूवी के साथ फेज फाइव भी खत्म हो जाएगा और फेज सिक्स में सिर्फ तीन ही मूवी होगी। हाँ मुझे पता है कि काफी ज्यादा कम है और कोई गालियां नहीं देगा, लेकिन मैंने अभी फेज सिक्स पूरा एक्सप्लेन नहीं किया, एक्सप्लेन करूंगा इतना आपको कोई शिकायत नहीं रहेगी। तो पहली मूवी का नाम है फैंटास्टिक फोर, जो कि आएगी आठ नवंबर दो हजार चौबीस को, जिसकी शूटिंग अगले साल से शुरू ही हो जाएगी लगभग। और फेज सिक्स की लास्ट दो मूवी इतनी मजेदार होगी, इतनी मजेदार होगी कि उनका नाम सुनकर ही मजा आ जाएगा। और उसका नाम है मोर्बियस। मजाक की बात साइड में, उसका नाम है Avengers the Kang Destiny Dynasty, जो कि आएगी दो मई दो हजार पच्चीस को। इससे पहले हमने एवेंजर्स की लास्ट मूवी देखी थी एंड गेम, मतलब कि इस मूवी के बीच में और एंड गेम के बीच में छह साल का फर्क है। मतलब कि फेज फोर और फेज फाइव में कोई भी एवेंजर्स मूवी ही नहीं थी। मतलब कि फेज वन में एक मूवी, फेज टू में एक मूवी और फेज थ्री में दो मूवी और चार और पांच में कुछ भी नहीं। लेकिन हमें फेज सिक्स में दो मूवी देखने मिलेगी। पहली के बारे में तो मैं आपको बता ही चुका हूँ और दूसरी मूवी ठीक इसके छह महीने बाद आएगी। मतलब कि इतना जल्दी जल्दी मतलब उस वक्त के लिए दो हज़ार पच्चीस में टाइम है, ये मुझे भी पता है। तो उस मूवी का नाम है avengers secret wars. अब जो लोग कॉमिक पढ़ते होंगे या फिर जो लोग इसके बारे में पहले से ही जानते होंगे उन्हें तो काफी ज्यादा मजा आ गया होगा ये सुनते ही, लेकिन जो लोग इसे नहीं जानते, डरने वाली कोई बात नहीं है, तुम्हारा भाई बैठा है अभी, मैंने पहले ही इसको अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है। तो जाओ ये आई बटन वाली वीडियो देखो और छा जाओ सब पर। हाँ, और इसी के साथ फेज सिक्स भी खत्म हो जाएगा। खत्म होने से मेरा मतलब ये है कि Marvel ने खाली इतना ही माल ड्रॉप नहीं किया है, अभी और भी बहुत है। अभी तो मैंने सिर्फ मूवियाँ ही बताई है, सीरीज बताना अभी बाकी है, लेकिन सीरीज हम किसी और वीडियो में बताएंगे, क्योंकि यार जैसा कि मैंने बोला एक महीने का कंटेंट तो मिल ही गया है। तो बस यार मेरी और ज्यादा वीडियो देखनी है तो राइट वाली पे क्लिक करो, और she Hulk के बारे में जानना है तो लेफ्ट वाली पे क्लिक करो।